Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। और सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बस ऐसे ही आ रहे हैं, देख रहे हैं, जा रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब का एनालिटिक्स ये बता रहा है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आ रहे हैं चैनल पे, लगातार वीडियोस देख रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं किए। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप आ ही रहे हैं, माइनिंग से रिलेटेड है, कहीं ना कहीं माइनिंग इंडस्ट्री से संबंधित है आप, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में आपका काम ही आने वाला है। और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कोड ऑफ सिग्नल के बारे में। अगेन मैंने बताया है कि मैं लगातार कमेंट्स को पढ़ रहा हूँ और कमेंट सेक्शन से ही जैसे आपकी रिकमेंडेशन आती है उसी में से एक मैं वीडियोस बनाता हूँ। तो ये आप ही लोग का वीडियो, जितना मैं वीडियो अभी बनाते जा रहा हूँ लगातार, ये आपके रिकमेंडेशंस हैं। आपने हमें ये बताया कि ये वीडियो बताइए, ये वीडियो बनाइए, इस पर समझाइए, तो बस उसी टॉपिक को मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ। तो आज मैं कोड ऑफ सिग्नल से रिलेटेड टॉपिक लेके आया हूँ। कोड ऑफ सिग्नल में बहुत कन्फ्यूज़न होता है कि यार एक घंटे का मतलब क्या है, दो घंटे का मतलब क्या है, तीन घंटे का मतलब क्या है, चार घंटे का मतलब क्या है, अलग अलग जगह पे अलग अलग मतलब है, कितना सारा कोड ऑफ सिग्नल यूज़ किया जाता है, इसमें क्या सिस्टम है नहीं है, ये सब कुछ के बारे में बताइए। तो देखो यार ऐसा है, बताते हैं। कोड ऑफ सिग्नल बहुत जगह पे इस्तेमाल होता है। जी हाँ, बहुत जगह पे इस्तेमाल होता है। वाइंडिंग में भी होता है। वाइंडिंग में एक शाफ्ट सिंकिंग में एक अलग वाइंड कोड ऑफ सिग्नल इस्तेमाल होता है, और अगर शाफ्ट बन चुका है तो उस कंडीशन में एक अलग कोड ऑफ सिग्नल का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से हॉलेज में एक अलग कोड ऑफ सिग्नल होता है, ठीक है। उसके बाद एक मल्टी डेक होता है। मल्टी डेक मतलब जो <clears throat> समझा दे रहा हूँ आपको, जस्ट ए सेकेंड। जैसे डबल डेकर आप ट्रेन देखे होंगे, डबल डेकर बस देखे होंगे, उसमें क्या होता है कि एक लेयर ऊपर में रहता है, एक तल्ला नीचे तल्ला, ऐसे कर करके अगर ऐसा शाफ्ट है आपका, ऐसा केज है जिसमें दो तल्ला दो तल्ला केज चलता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में एक अलग सिग्नल अडॉप्ट होता है, तो उसमें कोड ऑफ सिग्नल अलग होता है। मीथेन एक्सट्रैक्शन का बात करें तो जहाँ पे एक्सट्रैक्शन वाला काम होता है उस जगह पे अलग कोड ऑफ सिग्नल का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इतने सारे कोड ऑफ सिग्नल में सब आपको नहीं रटना है, आपको सिर्फ दो सेक्शन का ध्यान रखना है, बाकी कभी भी आपसे नहीं पूछा जाएगा। जितने भी क्वेश्चन आज तक देखे गए हैं वो चाहे सेकंड क्लास मैनेजर तक का हो, एफएमसी का बात नहीं कर रहा हूँ, एफएमसी में तो खैर आपको एक्सट्रैक्शन में पढ़ना है, उसके नीचे जितना भी है माइनिंग सरदार ओवरमैन, उसमें कोड ऑफ सिग्नल को समझिए क्या पढ़ना है। कोड ऑफ सिग्नल दो जगह पे आपको पढ़ना है, एक है वाइंडिंग सिस्टम में, ठीक है, और एक है हॉलेज सिस्टम में, है ना। हॉलेज सिस्टम बहुत ही साधारण है, बड़ा ही सिंपल है, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। वाइंडिंग सिस्टम दो जगह पे पढ़ना है, कहाँ कहाँ, वाइंडिंग और हॉलेज, बस यही कोड ऑफ सिग्नल आपको रटना है, बाकी नहीं। वाइंडिंग में दो प्रकार के वाइंडिंग होंगे, ध्यान रखिएगा। वाइंडिंग में दो प्रकार के वाइंडिंग होंगे, एक होगा शाफ्ट बन रहा होगा, अगर शाफ्ट बन रहा है, मतलब शाफ्ट का खुदाई चल रहा है, जैसे कुआँ खोदते हैं ना तो लगातार खुदाई चल रहा है, तो इसी तरह से शाफ्ट का अगर खुदाई चल रहा है तो उसको कहेंगे शाफ्ट सिंकिंग में कोड ऑफ सिग्नल। तो जब कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो पूछा जाएगा कि two raps mean in shaft sinking is, मतलब, अ, दो घंटी शाफ्ट सिंकिंग में दो घंटे का क्या मतलब है, ठीक है। तो इस तरह से पूछा जाएगा तो आप समझिएगा शाफ्ट सिंकिंग का बात किया जा रहा है। दूसरा शाफ्ट में वाइंडिंग सिस्टम में ही होता है। अगर शाफ्ट पूरी तरह से बन चुका है, मतलब सिंकिंग वगैरह परमानेंट लाइनिंग वगैरह सारा काम हो गया है, अब इसका एक फिक्स डेप्थ है कि तीन सौ मीटर आपका गहरा शाफ्ट है, तो इसमें अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो नॉर्मली शाफ्ट लिखा हुआ रहेगा कि दो घंटे का मतलब शाफ्ट सिस्टम में कितना होता है, वाइंडिंग में कितना होता है, ठीक है, है ना। तो अगर जनरल वाइंडिंग लिखा रहा है या शाफ्ट सिर्फ लिखा रहा है तो उस कंडीशन में ये वाला फॉलो होगा, ठीक है। और अगर शाफ्ट सिंकिंग लिखा रहेगा तो अलग होगा। चलिए इतना तो आपका क्लियर हो गया होगा। अब बताते हैं आपको कोड ऑफ सिग्नल ये शाफ्ट के बारे में है। ये शाफ्ट अगर बन गया है, पूरी तरह से रेडी है, शाफ्ट सिंकिंग का केस में नहीं है, तो उसके बारे में है कौन कौन सा घंटी का मतलब क्या है। तो एक घंटी का दो मतलब है, ठीक है। क्या मतलब है? तो वाइंडिंग इंजन जो होगा वो या तो बंद होगा या चालू होगा, दो ही कंडीशन हो सकता है ना सर। अगर आप गाड़ी रखे हैं सामने तो गाड़ी या तो चालू होगा या बंद होगा। इसी तरह से वाइंडिंग इंजन या तो चालू होगा या बंद होगा। अगर चालू है तो एक घंटे का मतलब है रोको, ठीक है। और अगर बंद है तो एक घंटे का मतलब है उठाओ, यानी राइज करो। राइज करो मतलब हाबिस करो, हिंदी में बोलते हैं हाबिस करो, ठीक है। तो एक घंटे का मतलब आपको पता चल गया, दो ही मतलब होगा, तो या तो इंजन चालू है या बंद है। अगर चालू है तो रोक दो, अगर बंद है तो उठाओ, ठीक। दूसरा घंटे का मतलब होता है लोअरिंग करो, ठीक है। दू-, दूसरा घंटे है दो रैप्स है, इसका सिर्फ एक ही मतलब होता है लोअरिंग करो माने लोल करो, ठीक है। अब तीसरा घंटी जो है भाई साहब ये इशारा है। क्या इशारा है? बैंक्समैन और ऑन सेटर तो आपको पता ही, ऑन सेटर जो सरफेस में खड़ा रहता है और बैंक्समैन जो पीट टॉप में या पीट बॉटम में या इनसेट में खड़ा रहता है, जो सिग्नल देने का काम करता है वो उसको कहते हैं। और इंजन मैन जो इंजन ड्राइवर चलाता है उसको इंजन मैन कहते हैं। तो ये क्या होता है, ये घंटी सिग्नल होता है ऑन सेटर, बैंक्समैन और वाइंडिंग इंजन ड्राइवर के बीच का कॉन्वर्सेशन होता है। जैसे सरफेस में सब आदमी खड़ा हो गया है, है ना, डोली में चढ़ने के लिए तैयार है, जैसे बस स्टैंड में आदमी खड़ा रहता है ना कि बस आएगा बस चढ़ जाएंगे, इसी तरह से जब केज ऊपर आ रहा है तो सब आदमी खड़ा है कि जैसे केज आएगा हम चढ़ जाएंगे, है ना। तो केज आने के बाद तुरंत नहीं चढ़ेगा, वहाँ पे ऑन सेटर रहता है जो एगो गेट बना बंद करके रखता है, गेट में ताला मार के खड़ा रहता है, वहाँ किसी को जाने नहीं देगा। पहले वो वाइंडिंग इंजन मैन से कंफर्म करेगा, कंफर्म करने के लिए तीन घंटी मारेगा, ठीक है, बैंक्स में तीन घंटी देगा तो वाइंडिंग इंजन रूम में तीन घंटी बजेगा। वाइंडिंग इंजन ड्राइवर तीन घंटे सुनते साथ ही इसका मतलब ये समझेगा कि बैंक्समैन हमसे पूछ रहा है कि आदमी खड़ा है यहाँ पे, रेडी है, चढ़ने के लिए तैयार है, चढ़ा दे क्या, चढ़ा दे क्या, ऐसे पूछ रहा है। वाइंडिंग जो बैंक्समैन है वो वाइंडिंग इंजन से पूछ रहा है, वाइंडिंग इंजन ड्राइवर से पूछ रहा है कि चढ़ाए का आदमी खड़ा है यहाँ पे। तो वाइंडिंग इंजन मैन अगर सब कुछ सही है, उसका कोई मशीन में खराबी नहीं है, है ना, ब्रेक वगैरह चेक करके देखेगा कि हाँ सही है, तो उधर से तीन घंटे बजा देगा। तीन घंटे बजा देगा, जैसे बैंक्समैन सुनेगा तो उसका मतलब यही समझेगा कि वाइंडिंग इंजन मैन बोल रहा है हाँ हाँ चढ़ा दो, कोई दिक्कत नहीं, चढ़ा दो, है ना, ओके, उधर से ओके का सिग्नल हो गया। उसके बाद गेट का ताला खोलेगा और अंदर जाके सबको चढ़ाएगा केज में और फिर आगे का ऑपरेशन होगा। तो ये है टोटल शाफ्ट में, सिर्फ शाफ्ट में अगर इस्तेमाल कर रहे हैं आप, Sinking Shaft नहीं, सिर्फ शाफ्ट में बना हुआ शाफ्ट ऑलरेडी, तो ये सिग्नल इस्तेमाल होता है। दूसरा जो कोड ऑफ सिग्नल है, चलो उस पर आते हैं हम पटाख से, ठीक है, इस पर आते हैं जस्ट ए सेकेंड। अभी आते हैं Sinking Shaft में कोड ऑफ सिग्नल क्या इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो देखो यार, Sinking Shaft मतलब शाफ्ट जब बन रहा होता है तो उस टाइम क्या होता है, शाफ्ट बन रहा है, ठीक है। तो जब शाफ्ट बन रहा होता है तो इस कंडीशन में चूंकि पूरा का पूरा अरेंजमेंट तो अभी किया नहीं गया है रस्सा वाला, तो रस्सी कभी-कभी ढीला भी हो जाता है, कभी टाइट हो जाता है, कभी ढीला होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, है ना। तो देखिए एक घंटे का यहाँ पे तीन मतलब है। देखिए एक घंटे का यहाँ पे तीन मतलब है। क्या क्या मतलब है भाई साहब? अगर इंजन चालू हो और एक घंटे बजा दिया मतलब है रोको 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 रोको, इंजन रोको, ठीक है। ये तो कॉमन है, ये तो उसमें भी था, ठीक है। और एक घंटे का यहाँ पे मतलब होता है कि धीरे धीरे उठाओ, धीरे धीरे उठाओ। एक अलग जो सिग्नल यहाँ पे यूज़ किया जाता है एक घंटे का मतलब रस्सा ढ-, सीधा करो, मतलब रस्सा कहीं से ढीला हो रहा है, टेढ़ा हो रहा है, तो रस्सा को सीधा करो अगर इंजन ऑन है तब, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, है। तो ये हो जाता है Sinking Shaft में। कौन कौन सा है फिर से एक बार ध्यान रखिए। एक घंटे का मतलब अगर इंजन चालू है तो रोक दो, अगर इंजन बंद है तो धीरे धीरे उठाओ, और अगर रस्सा जो ढीला रस्सा है तो उसको सीधा करने के लिए भी एक घंटे का उपयोग किया जाएगा, ठीक है। चलिए अब आपका दिमाग में आ रहा होगा यार एक घंटे का तीन मतलब है तो कैसे समझेगा वो? अरे भैया तो इंजन बंद है कि चालू है तो कम से कम वाइंडिंग इंजन में इनको पता है। अगर बंद है तो रोक दे, अगर चालू है तो रोक देगा, अगर बंद पड़ा हुआ है तो धीरे धीरे उठाएगा, और अगर रनिंग में है और तीन घंटे एक घंटे बजा रहा है, ठीक है, सिंकिंग का काम चल रहा है, तो उस कंडीशन में इंजन को ऑन रखा जाएगा। कुछ भी कंफ्यूजन होता है तो फटाक से टेलीफोन करेगा, एक two way communication system adopt करके रखा जाता है, तो घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे दूसरा घंटे का मतलब होता है नीचे करो, मतलब लोल करो, ठीक है। और तीसरा घंटा का मतलब होता है यहाँ पे कि जो ढीला रस्सा है उसको सीधा करो अगर आदमी सवार है तब, उस कंडीशन में, ठीक है। तो ये था आपका Sinking Shaft और शाफ्ट, ये दोनों आप पढ़ चुके हैं। शाफ्ट में कौन-कौन सा सिग्नल होता है इसको एक बार कंपेयर कर देना है, आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। शाफ्ट में होता है वन वन टू थ्री थ्री, ठीक है, और शाफ्ट सिंकिंग में होता है one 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 two three, okay.
शाफ्ट में one one two two three three का मतलब है वन, एक घंटे का मतलब होता है कि रोको अगर इंजन चालू है, फिर एक घंटे का मतलब होता है उठाओ, दो का मतलब होता है उतारो, और तीन बैंक्स में और इंजन मैन के बीच में जो कन्वर्सेशन होता है, चढ़ा दे आदमी, हाँ चढ़ा दो आदमी, ठीक है। यहाँ पे जो Sinking Shaft है इसका तो आपको दिख रहा है स्क्रीन पे। तो ये I hope shaft वाला क्लियर हो गया होगा आपका दिमाग से। अब उतरते हैं हॉलेज पे, ठीक है। हॉलेज वाला अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप खुश हो जाइएगा, क्योंकि हॉलेज में आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। हॉलेज में सिंपल है, एक दो तीन चार, हॉलेज में चार घंटे होता है, एक दो तीन चार। एक घंटे का मतलब होता है रोक दो अगर इंजन चल रहा है, है ना, इंजन चल रहा है तभी तो रोकेंगे, गाड़ी अगर चलेगा नहीं तो गाड़ी रोकेंगे कैसे, <laughs> तो वही वाला बात है। एक घंटे का मतलब होता है रोक दो। दूसरा घंटे का मतलब होता है लोअर करो, मतलब धीरे धीरे लोअर करो या लोअर करो, है ना। अब यहाँ पे सोचेंगे कि आप धीरे धीरे लोअर करो, मतलब धीरे धीरे लोल करो या लोल करो, समझेगा कैसे? अरे भैया जो इंजन मैन है उसको तो पता है ना कि अभी माइंस का क्या कंडीशन है, ठीक है। तो कंडीशन के हिसाब से वो अपना हिसाब से समझ लेता है, कंडीशन के हिसाब से कि कब धीरे लोल करना है, कब जोर से लोल करना है। अगर काम चल रहा है उस रास्ते में तो धीरे लोल करेगा, और अगर ऐसा रास्ता में काम वाम नहीं चल रहा है तो नॉर्मली लोल करेगा, ठीक है। तीन घंटे का मतलब होता है इंजन को ऑन करो, अगर इंजन ऑफ है तो इंजन को ऑन करो। और चार घंटे का मतलब होता है राइज करो या स्लोली राइज करो, ठीक है, मतलब उठाओ हाबिस करो, ठीक है। तो I think ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी, एक दो तीन चार घंटे का क्या मतलब है। अभी थोड़ा और ध्यान देने वाली बात है, एक्स्ट्रा चीज़ है। क्या माइंस में पाँच घंटे का कोई यूज़ होता है? क्या छः घंटे होता है? क्या सात घंटे होता है? क्या आठ घंटे होता है? क्या नौ घंटे होता है? क्या दस घंटे होता है? जी हाँ बिल्कुल, ये सभी घंटी माइंस में उपयोग किए जाते हैं। जितने भी अंडरग्राउंड माइंस है ज़्यादातर सब जगह पे ये सब इस्तेमाल किए जाते हैं। अब आप सोचिएगा ये सभी का मतलब क्या है। देखो यार, दस घंटी बेसिकली जो कोड ऑफ सिग्नल है ये मैनेजर डिसाइड करता है, मैनेजर बनाता है, मैनेजर बनाने के बाद आर आई साहब उसको परमिशन देता है, ठीक है। लेकिन बात वो नहीं है, बात है कि क्या ये बाकी घंटी का इस्तेमाल होता है? तो जी हाँ बिल्कुल होता है। पाँच छः सात आठ नौ दस सबका इस्तेमाल होता है। दस का मतलब होता है इमरजेंसी। कभी भी माइंस में अगर दस घंटे बच गया है तो इसका मतलब है कि सब शाम काम छोड़ो और छोड़ के भागो, जान बचाओ अपना, ठीक है। तो दस घंटे का मतलब होता है इमरजेंसी। तो सबसे पहले अगर माइंस में कोई दुर्घटना हो ऐसा कुछ, तो दस घंटे बजाया जाता है, मतलब है कि आदमी अलर्ट हो जाएगा और वहाँ से निकलेगा, ठीक है। चलिए अभी बात है कि दस घंटे बजा दिया, आदमी को समझ में तो आ गया कि माइंस में कुछ हुआ है भागो, लेकिन क्या हुआ है ये कैसे पता चलेगा? तो दस घंटे बजाने के बाद तुरंत फिर घंटी बजाया जाएगा, ठीक है। उसके लिए अलग से कोड ऑफ प्रैक्टिस रखा जाता है, अलग अलग माइंस का अलग अलग होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए छः घंटे का मतलब होता है कि गैस निकला हुआ है, ठीक है। तो दस घंटे बजा, इमरजेंसी है, सब समझ गया, सब भागने लगा। उसके बाद दौड़ते दौड़ते उसको सुनाई देगा छः घंटे, तो इसका मतलब समझेगा कि अरे गैस निकला हुआ है, गैस निकला हुआ है। सात घंटे का मतलब समझेगा कि अरे पानी आ गया है कहीं माइंस में, बाढ़ आ गया है, बाढ़ आ गया है। आठ घंटे का मतलब समझेगा अरे आग लग गया बाबा, आग लग गया, भागो भागो यहाँ से, ठीक है, है ना।
नौ घंटे का मतलब समझेगा अरे रूफ फॉल हो गया। तो ये सब हर माइंस में अलग अलग होता है, ठीक है। पाँच घंटे का मतलब समझेगा आरटीपी को बुलाने का समय हो गया, आरटीपी माने रेस्क्यू ट्रेंड पर्सन। अभी देखिए सबसे पहले दस घंटे बजाय इमरजेंसी है, तो जो आरटीपी यानी रेस्क्यू ट्रेंड पर्सन होंगे उसको पता चलेगा अरे इमरजेंसी हो गया माइंस में, क्या हुआ क्या हुआ, थोड़ा बैठ के सुनेगा ध्यान से, अरे क्या बात है। अगर छः घंटे बजाएगा तो समझेगा अरे गैस निकला है, गैस निकला है। तो रेस्क्यू ट्रेंड पर्सन फटाफट अपना तैयारी करेगा, गैस वाला सारा इंस्ट्रूमेंट जांचने का, साधन वाधन सब रखेगा जुगाड़ करके। और जैसे छः आपका पाँच घंटे बजाएगा यानी आरटीपी को बुलाने का सिग्नल देगा, आरटीपी जितना रेस्क्यू ट्रेंड पर्सन है फटाफट अपना सामान बांधेगा, वाइट कलर का कपड़ा रहता है सबका पहनेगा, दौड़ के माइंस में जाएगा बचाने के लिए। तो ये पूरा का पूरा कोड ऑफ सिग्नल हर माइंस में इस्तेमाल किया जाता है और हर माइंस में ये कोड ऑफ सिग्नल अलग होता है। जो कॉमन होते हैं जैसे हॉलेज में एक दो तीन चार घंटी है, शाफ्ट में एक दो तीन घंटी है, Sinking Shaft में और इसमें, तो ये सब कॉमन चीज़ें होती हैं, इसीलिए ये जनरली पूछा जाता है, ठीक है। तो I hope code of signal आपका पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है, मैं डालूंगा जल्दी कंटेंट डालूंगा, डोंट वरी, मैं उपाय लगा रहा हूँ इसका, तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, अगर काम नहीं करे तो जाके चैनल पे भी चेक कर सकते हैं अबाउट सेक्शन में। अगर वहाँ से भी नहीं मिले तो फिर आप Black Diamond मैनुअली सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, सेम लोगो है जो चैनल का लोगो है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए Keep Watching, Keep Supporting, Till Then जय हिंद।